दोस्तो जंगलों में जानुबरों को जिन्द रहने के लिए हार रोस ना जने कितने मुसीवते और कितने जानुबरों से भेरना पड़ता है। वैसे तो जंगल के हार जानुबरों को ये मालूम होता है कि उससे किस से लाड़ना साही और किस से नहीं। लेकिन कई वर कई जनुवार ओवर कंपेडेंट होकर अपना वकाद से बाहर साले जाते हैं और ताकतवर जनुवार से पांगा ले वेड़ते हैं और उसके बाद उनका जो हाल होता है वही आज हम इस इंडरेस्टिंग वीडियो पर आपको दिखाने वाले हैं तो सलिए बिना को लेकर एक जबरदस्त लाड़ाई सीर गई ये दोनों गोरिला आपस में लाड़ते हुए इसे लाग रहे थे मानों यहां किसी हलिवट मूबी की शूटिंग चल रही हो दोस्तों शेर से उसका शीकर सुरने का क्या नातिजा हो सकता है ये वीडियो में नजर आ रहा है इस लाकर वग्गे को तब पता सला जब एक विशाल शेर इसकी इन हरकतों से गुच्सा होकर इसे साजा दी और अपनी मजबुत जबरे से इनकी गर्दन मरर कर एक ही सेकेंड में इसे मौत की निंद सुला दी यहापर ये टाइगर एक भालो को आकेला देखकर तीरे दिले घात लागाते हुए उसकी तरफ बढ़ता है लेकिन जैसे ही भालो को इसके होने की भानाग लगती है ये भागने के वज़ाई उल्टा टाइगर का मुकावला करने के लिए उसके तरफ बढ़ने लगते है अब भालो की इस इमत को देखकर ये टाइगर मौशाई भी घबड़ा सकते है इसका अंदाज आपको ये वीडियो देखकर ही हो जाएगा दरसल इस वीडियो में नजर आ रहा ये बंदर किसी नदी के किनारे पेटकर पानी पी रहा था तब ही एक भोके मागर मस्त ने इन पर हमला कर देते है अपने साथी को इस मुसिबत में देखकर ये सारे ब दोस्तो वीडियो में दिखाई दे रहा है कुत्ते ने जब एक इलेक्ट्रिक इल को सेरने लगते है तो आगले ही पाली से आपनी गल्ती का एहसास हो जाता है क्योंकि ये इल ने कुत्ते को ये सातागडा जटका दिया कि कुत्ता जिंदिगी भर कभी इसे भूलने ही पाए तो ये कंगरू अपने हाथों का इस्तेमल करके इसे पानी का मज़ा सखाते है कुत्ते कंगरू का असानक हामला से घवरा कर अपने जान बसा कर यहासे रापोसकर हो जाते है दोस्तो बाक्री और गाए के अगर आपोस में तुल ना की जाए तो इनके विस्षाई से लेकर त कमेंस में से एक है घात लागाते हुए यहाँ पर एक शेर घास में सीपकान भेशों के एक जून पर हामला करने का फ्लान बना रहा था लेकिन इच्छे पहले यह कुछ कर पाए एक भेश के नजर इस पर आगिरा और वो भेश बिना समय का बाई इस पर तूट पड़ा इस बुरी में इस शेर को अपना पेर टुटवा कर यहाँ से शिकर भूल कर रोते रोते अपने घर की और जना बढ़ा एक लाकरवग्गे को आकेला देखकर करीब 20 कुट्य के एक जून में इसे अपना शिकर बनाने की कोशिश करता है लेकिन यह लाकरवग्गा आकेला होत नहीं बलकि उल्टा यह आवाज देकर अपने जून के साथियों को बुलाने लगता है और इसकी आवाज सुनती ही जून के कुछ साथी तुरंत ही इसकी मदद करने यहाँ पहुंच जाते है और इसकी इन साथियों को देखकर कुट्टी की हवा टाइट हो जाती है और सिट होते कि तभी इस बहेश के कुछ साथी आकर इन शेरों पर हमला बोल देते हैं और इन्हें यहाँ पर एसे ख़दर देते हैं मानों यह कोई शेर नहीं वलकि कोई मामली कुट्ता या बिल्ली हो इस वीडियो में बड़े ही दिलसास्प घटना केमरे में कैध होई है जहाई तिन टाइगर एक साथ मिलकर एक बतक कशी करने की कोशिश करते हैं लेकिन जैसे ही यह पानी में घुजकर बतक के करीब जाते हैं यह बतक तुरंत पानी में डूप की लगाकर इनकी आखों के सामने गयव हो जाती है इसकी कुछ देर के बाद यह पानी में वाफस उपर आत है लेकिन जैसे ही ये टाइगर दूबरा से इस पर हामला करने की कोशिश करता है ये डूब की लागे कर फिर से इसी तरह गयव हो जती है पताक और इन टाइगर के 20 लोक्स भी काई ये खेल काफी दिर तक सलता रहा जहां अंत में जित पताक की ही हो गई वीडियो में क्या कोई सुटा बच्चा हो पकाई जंगली भेशों में बहुत ही ताकत होती है यहां इस वीडियो में एक गेंड़ा भेशों के जून के दरब यह सोस कर दोड़ते है कि यह इसे डर कर यहां से भाग जाएगा लेकिन यह जंगली भेश इस गेंड़े को अपनी तरह वाते देख एक इंस भी पीसे नहीं हिला यहां तक कि भेशों के गुश से और ताकत को भाब कर उल्टा गेंड़े ही अपना संमन बसा कर बहुत से भाग ना पड़ा दोस्तों यह थी आसके वीडियो केसी लागी कॉमेंट करके जुरूर बताए आने वली इसी और भी वीडियो को देखने के लिए इस सेनल को सब्सक्रेब करके बेल आइकन पर भी प्रेस कर दे मिलते हैं आगले को यह मदेदर वीडियो में तब तक के लिए सौस्त रहे